हेलो फ्रेंड एक बार फिर से राम राम सारा ने तो कैसे हैं आप सब लोग आई होग कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे तो आप सब का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने टोट चैनल पर इव लोग में तो आज की वीडियो की स्टाइडिंग हो रही है मोर्निंग से और आज की वीडियो की स्टाइडिंग हो रही है एक गुड नियूज के साथ उस गुड नियूज का जिसका लोग बहुत बेसबरी से इंतजार कर रहे थे तो आज की जो वीडियो है उसमें बताने वाली हूँ कि जो हमारी हीनु व्लोग है जिसको जिसकी ड्लेवरी का लोग बहुत बनों से इंतिजार कर रहे थे उनकी ड्लेवरी में बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन भी थे जिसके चलते होने अपने ड्लेवरी के लिए क्योंकि जो प्लेट्स थी ब्लड रिपोर्ट अच्छी नहीं आ रही थी क्योंकि जो प्लेट्स है वह बहुत डाउन आ रही थी और उसकी चलते होनको बीपी था वह काफी हाई चल रहा था और वैसे भी जोक्टर थी वहाँ पर वहाँ पर फिलाल की टैमपर नहीं थी उनके ड्लेवरी टैमपर तो उन्होंने पहली बोल देता कि आपको यहां से मतलब मैं ड्लेवरी नहीं कर पाऊंगे आपकी तो इसलिए वह हल्दवानी आ गए थी क्योंकि हल्दवानी उनकी नि बेबी वोई है वह आपको यह पर लेगा लेकिन फिलाल यह कंफर्म है गया है कि हीनुकि भीट हो गया है तो हीनों अब बहुत बहुत कॉंगरेशूलेशन की उनको इन बेभी के लिए बहुत लोगों को इस दिन के इंतिजार था और वह बहुत जदा घवराई करें लेकिन कности क्येते हैं कि इस सब लोग दूआई करते हैं मीलकर तो सब अब आप दुनों जल्दी से रिचाश होके घर आ जाओ बेबी के फेस का सब इतिजार कर रहे हैं अभी यह भी कन्फर्म नहीं हुआ है कि बेबी गल हुई है लेकिन जल्दी ही इसका भी कन्फर्म कर देंगे वीडियो में कि क्या हुआ है और आपको जल्दी जल्दी बताने क करेंगे फिलाल आसी वीडियो में इतना ही कि हीनु के घर जो खुसकबरी है वो आ गई है नमन का भाई या बेहन जो भी है वो जल्दी ही नेस्ट वीडियो में आपको बता दिया जाएगा तो हीनु के घर बहुत बड़ी गुड़ म्यूज आ गई है तो चले करते हैं जिस को दूसरा जनम होता है और उसके बाद बेबी हात में आता है तो सारा दर्द वर सब भूला जाता है कुछ या दिन रहता है कोई दर्द हुआ भी था तो इस वीडियो को ही पर एंड करते हैं और फिर मिलते हैं को एक चीज़ों नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई दयू